Guys, welcome back to my channel, and today we are going to learn about the two major terms that we use in geography but ignore them. तो latitude और longitudes ऐसे दो टर्म्स हैं जिनके बारे में हमें पता है, लेकिन हम कंफ्यूज भी इन्हीं टर्म्स में हो जाते हैं कि कौन सा latitude है कौन सी longitude लाइन, बट फिर भी हम इन्हें क्या कर देते हैं, ignore. So let's start from the very basic. तो cartographers and geographers trace vertical and horizontal lines. तो जिनको Horizontal और Vertical में डिफरेंस नहीं पता उनके लिए जो Horizontal है that is sleeping line और Vertical is standing line. सारे कंसेप्ट ही Horizontal और Vertical का आने वाली video में, क्योंकि latitudes जो हैं वो सोए हुए स्लीपिंग लाइंस हैं और longitudes जो हैं वो हमारी स्टैंडिंग लाइंस होने वाली हैं। तो जिसको भी Horizontal और Vertical में ही डिफरेंस नहीं पता उसके लिए सबसे बेसिक है hori means horizontal means sleeping और Vertical means verti means standing. जो Horizontal हैं वो सो रही हैं और Vertical जो हैं वो स्टैंडिंग पोजीशन में खड़ी हैं, उनको पनिशमेंट मिली हुई है, आप ऐसे याद रख लो। तो कार्टोग्राफर्स कौन होते हैं? जो मैप्स बनाते हैं, जो मैप्स डेवलप करते हैं ताकि हम किसी भी रीजन या किसी भी एरिया के बारे में एक ग्राफिकल या उसकी जो एक विजुअल प्रेजेंटेशन प्रिपेयर करते हैं ताकि हम उस एरिया को पढ़ पाएँ, उनकी स्टडी कर पाएँ। और ज्योग्राफर्स कौन होते हैं? जो अर्थ की स्टडी करते हैं in with respect to the human behaviour, कि ह्यूमन का क्या इंटरेक्शन है विद इट्स नेचर, कि अर्थ के साथ या नेचर के साथ ह्यूमन जो है वो कैसे इंटरेक्ट करता है। तो Horizontal और Vertical लाइन के साथ हमने दो टर्म्स और पढ़ ली, कार्टोग्राफर्स एंड ज्योग्राफर्स। तो ज्योग्राफर्स हैं उनके अंडर ही कार्टोग्राफर्स आते हैं। ज्योग्राफर्स क्या हैं? किसी एक एरिया के बारे में, अर्थ के बारे में ह्यूमन इंटरेक्शन के साथ पढ़ रहे हैं, और क्या पढ़ रहे हैं, किसके थ्रू पढ़ रहे हैं? विजुअल रिप्रेजेंटेशन के थ्रू। और विजुअल रिप्रेजेंटेशन Geography में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? मैप्स, मैप्स एंड ग्राफ्स। वो कौन डेवलप कर रहा है? कार्टोग्राफर, जो मैप्स डिजाइन कर रहा है, मैप डेवलप कर रहा है। To find out any position और any location on the earth, हमें सिर्फ दो चीज़ें चाहिए, latitude और longitude. कहीं भी पहुंच जाओगे। Latitude और longitude में क्या है, आपके पास कुछ लोकेशन आएगी। लोकेशन किस में आएगी? डिग्रीज, मिनट और सेकंड्स में। डिग्री है, ये हमारे पास मिनट है और ये हमारे पास क्या है, सेकंड्स। तो ये हमारे पास थ्री सिंबल्स हैं जिनको हम यूज करेंगे to show latitudes and longitudes. तो अब जो एक डिग्री है, वन डिग्री जो है वो सिक्सटी मिनट्स के इक्वल होगा। तो अगर हम जीरो डिग्री से जीरो डिग्री से वन डिग्री या वन डिग्री नीचे जाएंगे, that will take sixty minutes और वन मिनट में कितने सेकंड्स होते हैं? सिक्सटी सेकंड्स। तो हमारी लोकेशन कुछ ऐसी आ जाएगी, twenty seven degrees fifty seven minutes and five seconds. ये जो है डिग्रीज, मिनट और सेकंड्स ये आपको शो हो जाएगी यहाँ पे इसकी लोकेशन में। अब इसका इंपॉर्टेंस हम आगे पढ़ेंगे कि क्या इस डिग्री का मीनिंग है इसमें और क्या मिनट्स कैसे लगे। तो अभी हम पढ़ लेते हैं कि इनका जो एक हम डिनोट करते हैं वो करते हैं इनको हम ग्रीक वर्ड से। एल को हम लेंगे latitude, जिसको हम सिंबल देते हैं लैम्डा का। क्या देते हैं? लैम्डा इक्वल्स टू latitude. और एक आता है हमारे पास फाई, ये हमारे पास ऐसे बनता है फाई जिसका है ग्रीक एफ, और इस किसको डिनोट करते हैं? longitude को। longitude को क्या करते हैं? फाई, और latitude को करते हैं लैम्डा। तो अर्थ जो है वो हमारी प्रॉपर स्फेयर शेप की नहीं है, ये हमने डिस्कस किया है मोशन ऑफ द earth की video में, वो आप जाके देख सकते हैं, link will be in the description और इन द आई बटन। तो स्फेयर जो है वो अर्थ की प्रॉपर शेप नहीं है, लेकिन अगर हम अर्थ पे किसी भी एक पोजीशन की बात करें तो उसकी लोकेशन जो उसकी हम कोऑर्डिनेट्स बोलते हैं वो हम ज्योग्राफ ज्योग्राफिक कोऑर्डिनेट्स या अनप्रोजेक्टेड कोऑर्डिनेट्स हमने बोलते हैं। और latitude और longitude जो है वो हम अर्थ के सेंटर से जो मेजर करते हैं। अगर ये हमारे पास अर्थ का जो है Equator है, Equator को हम क्या लगा लेंगे, एक वो रेडियस या वो पूरा डायमीटर जो अर्थ एक सर्कल को टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड करता है। और अगर हम यहाँ से देखें, ये इसका अगर ये इक्वल हाफ है इस स्फेयर का, तो यहाँ से जब हम ये जो एंगल देखेंगे with centre of the earth, तो ये जो दो लाइंस जहाँ मिलेंगी with respect to the centre of the earth, तो ये जो डिस्टेंस आएगा इसको हम बोलेंगे longitude, और जो आएगा इसको हम बोलेंगे latitude. तो इन एंगल्स के साथ क्या होगा, अगर हम बात करें लॉन्गिट्यूड्स की, तो ये जो एंगल बनेगा बीच में, ये जो डिस्टेंस आएगा इसको हम बोलेंगे longitude. तो हम ये सारे डिस्टेंस जब निकाल लेंगे तो हमारे पास आ जाएंगे लॉन्गिट्यूड्स, और अगर हम ये एंगल निकालेंगे तो हमारे पास आ जाएंगे latitudes. जहाँ जहाँ ये लाइन टच होंगी, ये हमारे पास है Equator जो इसको इक्वल हाफ में डिवाइड करता है, और सेंटर से जब हम ये एंगल लेंगे तो यहाँ हमारा एक और latitude आ जाएगा और एक और एंगल पे आ जाएगा एक और latitude, जिनको तो latitude और longitude पढ़ने से पहले हमें डायरेक्शंस का पता होना बहुत ज़रूरी है, जो इसको हम बोलते हैं Cardinal Directions या कार्डिनल पॉइंट्स। तो ये पॉइंट्स कौन से हैं, जैसे अगर हम बात करें नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, तो नॉर्थ और साउथ जो है वो सबको याद रह जाते हैं, लेकिन वेस्ट और ईस्ट में बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि किस साइड पे ईस्ट आएगा और किस साइड पे वेस्ट। तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, वो इधर ईस्ट लिख देते हैं इधर ईस्ट और इधर वेस्ट। तो अब इसे याद रखने का इजी वे क्या है कि नॉर्थ से जब हम क्लॉकवाइज जाएंगे तो आएगा ईस्ट। अब क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज का मीनिंग क्या होता है कि जब ये ट्वेल्व है, ये थ्री, ये सिक्स, ये नाइन, ये आपके पास एक क्लॉक है, तो जब आप क्लॉकवाइज ट्वेल्व टू थ्री आओगे, आप ट्वेल्व से नाइन तो नहीं जाते, उल्टा नहीं जाते ना कि बारह से भैया नहीं रात के एकदम से नौ बज गए। तो क्या जब हम क्लॉकवाइज थ्री पे आएंगे, ट्वेल्व से थ्री, तो ट्वेल्व क्या है हमारे पास, नॉर्थ है, नॉर्थ से जब हम ईस्ट आएंगे मतलब थ्री पे आएंगे क्लॉकवाइज, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ईस्ट, फिर साउथ और फिर इधर वेस्ट। हम बात करें Latitudes की, तो Latitudes और longitudes जो ग्रिड सिस्टम में है, तो ये अगर हमारे पास Latitude ज़ीरो डिग्री है जैसे, तो ऐसे ही अगर हम ग्राफ्स की बात करें तो ये अगर हमारे पास वाई और ये हमारे पास एक्स एक्सिस है, तो यहाँ पे जितनी भी वैल्यूज़ आएंगी ज़ीरो से राइट साइड में वो हमारी होंगी पॉजिटिव वैल्यूज़। वैसे ही अगर हम वर्टिकली देखें ज़ीरो टू वाई एक्सिस पे तो वो भी होंगी पॉजिटिव। बट अगर हम बात करें इस हेमिस्फेयर की और इस, ये हो जाएगा नेगेटिव और ये हमारे पास क्या होंगे इधर negative values, negative integers after zero, और इधर जो होगा यहाँ पर भी होंगे नेगेटिव। तो अगर हम बात करें Latitudes की, ये हमारा है Prime meridian और ये हमारे पास है ज़ीरो डिग्रीज। तो ये नाइन्टी डिग्री जो एंगल बनेगा ज़ीरो डिग्री पे, यहाँ नाइन्टी डिग्री में क्या है नॉर्थ पोल और यहाँ नाइन्टी डिग्री में क्या है हमारे पास साउथ पोल। बट ये जो हमारे पास है ये है पॉजिटिव और ये हमारे पास क्या है नेगेटिव। तो ये एक सर्कल कंप्लीट करता है ninety degree north to ninety degree south. लेकिन जो नदर्न हेमिस्फीयर में वो है पॉजिटिव, लेकिन जो सदर्न में है वो है नेगेटिव। जैसे अगर आप यहाँ ध्यान से देखोगे तो ये है पॉजिटिव नाइन्टी डिग्री, ये है हमारे पास नेगेटिव, क्योंकि ये क्या हो जाएगा एक्स एक्सिस से वाई एक्सिस की तरफ ये हो जाएंगी नेगेटिव वैल्यूज, जीरो से इधर हो जाएंगी डाउनफॉल में नेगेटिव वैल्यूज। तो वैसे ही नदर्न हेमिस्फीयर में जो है वो नाइन्टी डिग्री एंगल बनाएगा Equator से जीरो डिग्री से, तो ये हो जाएगा नाइन्टी डिग्री नॉर्थ। और अगर हम सदर्न हेमिस्फीयर में डिग्री की बात करें इसके एंगल की Equator के साथ, तो वो होगा ninety degree in south. About lines of latitude, तो लाइंस ऑफ Latitude जो हैं, ये जो लाइंस आपको दिख रही हैं इनको हम बोलते हैं पैरेलल्स। क्यों? क्योंकि ये आपस में एक दूसरे के क्या हैं, पैरेलल लाइंस हैं, ये कहीं भी आपस में इंटरसेक्ट नहीं करेंगी। अगर आप इसको पोल से देखोगे तो पोल से क्या होगा, ये कुछ ऐसी दिखेंगी लाइक कंसेंट्रिक सर्कल्स। ये हमारे पास नॉर्थ पोल है और यहाँ से जो है ये सर्कल्स बनेंगे, और मान लो ये जो हमारे पास है ये है ज़ीरो डिग्री। तो ये कंसेंट्रिक सर्कल्स हैं जो आपस में कहीं भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे और आपस में ये कहीं पर भी ओवरलैप भी नहीं करेंगे।
In an east to west direction. तो ये जो वैल्यूज़ हैं, ये जो हमारी latitude लाइंस हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल जो ये लाइंस बार बार जो ये टर्म आ रही है लाइंस, तो ये जो लाइंस हैं ये इमेजिनरी लाइंस हैं। इमेजिनरी लाइंस मतलब ये एक्चुअल में अर्थ पे एग्जिस्ट नहीं करती, किसी ने भी जाकर या अर्थ पर ट्रैवल करके ये लाइंस को मार्क नहीं किया है। ये सिर्फ इमेजिनरी लाइंस हैं डिफरेंस निकालने में या कोऑर्डिनेट्स निकालने में अर्थ के, कि एक ग्रिड पैटर्न में अर्थ को डिवाइड कर दिया, जिसकी वजह से जो कोऑर्डिनेट्स हैं, आप कहीं भी आप कोई भी पॉइंट अर्थ पे ले सकते हो जिसके कोऑर्डिनेट्स latitude और longitude के थ्रू आपको पता लग जाएंगे, बट एक्चुअल में ये लाइंस एग्जिस्ट नहीं करती। These are the imaginary lines of earth. Cross the prime meridians at the right angle. तो अगर हम बात करें हमारी Prime meridian की, जो कि latitude है ज़ीरो डिग्री पे, ये latitude से क्या है, जो भी latitudes हैं वो इस longitude को हमेशा 90 डिग्री पे कट करेंगे। Latitudes आपस में कभी इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, लेकिन जो latitudes हैं वो Prime meridian जो ज़ीरो डिग्रीज पे है, हमारा जो ज़ीरो डिग्री longitude है, उसको हर बार हर latitude जो है वो 90 डिग्री एंगल पे जो है वो इंटरसेक्ट करेगा। Shorter towards the pole with only the equator will be the longest one. तो अगर ये हमारा Equator है ज़ीरो डिग्री, तो जितने भी ऊपर के latitudes हैं नदर्न हेमिस्फीयर के या नीचे के सदर्न हेमिस्फीयर के, वो हमेशा Equator से जो है वो छोटे होंगे। क्यों? क्योंकि अगर आप बात करें, ये हमारी अर्थ है जो एक प्रॉपर स्फेयर भी नहीं है, ये हमारी अर्थ है और ये एक सर्कल को अगर हम एक डायमीटर की बात करें तो डायमीटर चाहे वो ऐसा हो, ऐसा या ऐसा, जो सेंटर से क्रॉस होगा। अब ये जो लाइंस हैं वो सेंटर से क्रॉस नहीं होंगी, तो वैसे ही जो सेंटर से क्रॉस हो रहा है, जो इस सर्कल का डायमीटर है वो हमेशा बड़ा होता है। डायमीटर एक ऐसी लाइन होती है जो एक सर्कल को इंटरसेक्ट करती है इक्वल हाफ्स में, तो ये लॉन्गेस्ट लाइन हो जाएगी। तो इसलिए Equator जो है वो लॉन्गेस्ट latitude है, और towards the north and towards the south pole जो latitudes हैं उनका साइज है, जो लेंथ है वो डिक्रीज होनी स्टार्ट हो जाएगी। अगर हम बात करें longitudes की, तो longitudes में क्या होगा कि हमारी जो अर्थ थी, अभी तक हम latitudes में Equator की बात कर रहे थे, ज़ीरो डिग्री ऊपर जाएंगे तो क्या हो जाएगा नदर्न हेमिस्फीयर, नीचे आ जाएंगे तो होगा अब सदर्न हेमिस्फीयर। अब हमने डायरेक्शंस में वेस्ट और ईस्ट के बारे में भी पढ़ा था, तो अब क्या होगा, अब हमारे पास आ जाएंगे वेस्टर्न हेमिस्फीयर और ईस्टर्न हेमिस्फीयर। तो अब इसको कैसे होगा, जो longitude की लाइन है, जो हमारी इमेजिनरी लाइन, longitude भी एक इमेजिनरी लाइन है जो पोल टू पोल टच होती है, और ये क्या होगा, इसको हम ज़ीरो डिग्री Prime meridian बोलते हैं, जो क्रॉस करता है ग्रीनविच इंग्लैंड में। Prime meridian हमने एक बेस ले लिया ज़ीरो डिग्री, कहाँ पे, इंग्लैंड में, ग्रीनविच एक जगह है जहाँ पे हमने ज़ीरो डिग्री जो है मार्क कर दिया।
ये अगर हमारी अर्थ है तो यहाँ पे है पूरा पैसिफिक ओशन, इसके मिडल से अगर हम लेंगे यहाँ से ज़ीरो डिग्रीज, इसको पूरा क्रॉस करते हुए ये एक 180 डिग्री मतलब वन हेमिस्फेयर जो है इसका कंप्लीट कर लेगा, एक सेमी सर्कल बना लेगा। अगर हम एक सर्कल से देखें तो ये एक सेमी सर्कल कंप्लीट करेगा जो कि हमारा हो जाएगा वेस्टर्न हेमिस्फेयर, और यही 180 डिग्री जब ये इधर से कंप्लीट करेगा तो ये बना देगा एक ईस्टर्न हेमिस्फेयर। तो बेसिकली longitude जो है वो एक ऐसी इमेजिनरी लाइन है जो अर्थ को उसके वेस्टर्न हेमिस्फेयर और ईस्टर्न हेमिस्फेयर में टू इक्वल हाफ्स में जो है डिवाइड करती है। लेकिन जो हमारा latitude था वो इसको डिवाइड करता था in northern and southern hemisphere. Longitude के फैक्ट्स की बात करें तो सबसे पहला जो एक फैक्ट है वो है कि इसको longitude से मेरिडियंस भी बोला जाता है। जैसा कि Prime meridian जो था, Prime meridian में मेरिडियन जो टर्म है एक तरह से आप उसको प्राइम longitude भी बोल सकते हैं या prime line of longitude, that is zero degree at Greenwich in London. तो it runs through the north and south direction. तो नॉर्थ पोल से जैसे कि मैंने बताया कि साउथ पोल की तरफ जो है ये डायरेक्शन की तरफ रन करती हैं, और इनका जो डिस्टेंस है east to west, east to west जो इनका डिस्टेंस है वो ये हमारे पास थी Equator, और इसका जो ईस्ट में अगर ये जाएंगे रन करेंगे that will be the eastern longitudes, और अगर वेस्टर्न हेमिस्फीयर में जाएंगे Prime meridian से ईस्ट में ईस्टर्न और Prime meridian से वेस्टर्न साइड में अगर कोई भी longitude होगा तो इसको हम बोल देंगे वेस्टर्न longitude. और जितने भी Latitudes हैं, जितने भी Latitudes हैं वो Equator को टच नहीं करते, क्योंकि Latitudes आपस में एक दूसरे को ओवरलैप या इंटरेक्ट नहीं करते, इंटरसेक्ट। बट जो longitudes हैं वो Equator को इक्वली डिवाइड करेंगे और राइट एंगल पे डिवाइड करेंगे, that is 90 degree पे डिवाइड करेंगे। और जो लेंथ है सारे, अगर हम बात करें नॉर्थ टू साउथ जो हमारी लेंथ है अर्थ की वो सेम है, तो जितने भी longitudes होंगे उनकी लेंथ जो है वो सेम हो जाएगी। आप इसको एक पंपकिन ले सकते हैं कि अर्थ एक पंपकिन शेप की है जिसकी जो नॉर्थ टू साउथ लेंथ है वो सेम है। हाफ्स ऑफ ग्रेट सर्कल्स, तो एक सर्कल को एक लाइन बीच में से इक्वली डिवाइड कर रही है और ये सारी लाइंस जो हैं वो इक्वल लेंथ की हैं, तो ये सारी लाइंस क्या होंगी, अर्थ को इक्वल हेमिस्फेयर्स में डिवाइड करेंगी, चाहे वो हमारी Prime meridian हो या हमारी दूसरी लॉन्गिट्यूडनल लाइंस हों। हमारी अर्थ जो है वो एक ग्रिड पैटर्न में हम इसको देखते हैं कि ये अगर ज़ीरो डिग्री है, ये twenty three and half degree में जिसमें tropic of cancer आता है, अगर यहाँ ट्वेंटी थ्री डिग्री है, ये नॉर्थ में है, तो अगर हम नॉर्थ में tropic of cancer की बात करें तो ये आता है twenty three and half degrees पे। तो ये नॉर्थ जो है ये इसका लैटिट्यूडनल लोकेशन है कि इसका latitude की वैल्यू क्या है twenty three and half degree. अब ये क्या होगा कि ये जो हमारा सर्कल है इसमें ज़ीरो डिग्री से जब ये twenty three and half degrees बनाएगा, ये हमारा जो latitude होगा इसको हम बोलेंगे tropic of cancer. और यही जब ये twenty three and half degree नीचे बनेंगे तो यहाँ हो जाएगा tropic of capricorn. Six and half degrees पे बनेगा हमारे पास आर्कटिक सर्कल और नीचे बनेगा एंटार्क्टिक सर्कल। और लास्ट जो हमारा latitude आपस में इंटरसेक्ट नहीं करेगा, लेकिन longitudes जो हैं वो आपस में मिल जाएंगे जाके, कहाँ इंटरसेक्ट करेंगे, एट द पोल्स। इस ग्रिड पैटर्न में जहाँ पे हम स्टडी करते हैं लैट प्लस longitudes को, इसको हम बोलते हैं graticule. Graticule का मीनिंग क्या है? Grid pattern of latitude and longitudes that shows location of a particular position on the earth. Video में बस इतना ही। अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस video को लाइक कर दें, SHARE करें, और आपको एक लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जिससे आप अपनी पोजीशन का या अपने सिटी का, अपने प्लेस का, अपने होम टाउन का जो कोऑर्डिनेट्स हैं, जो latitude और longitude हैं, वो निकाल सकते हैं। The link will be in the description. और प्लीज़ COMMENT में अपने सिटी या अपने प्लेस के कोऑर्डिनेट्स ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने अभी तक भी इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को SUBSCRIBE कर दें। Thank you.